Clear? Question है, what is the tenure of the prime minister of India? मतलब भारत के प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितना होता है? लोकसभा के कार्यकाल के साथ शुरू होता है और वही खत्म होता है। राष्ट्रपति के काल के साथ शुरू होता है, मतलब राष्ट्रपति प्रेसिडेंट जब आपका आप जितने समय के लिए आता है उतने समय के लिए आता है। लोकसभा जितने समय के लिए आती है उतने समय के लिए होता है, जब तक उसे लोकसभा के बहुमत का समर्थन प्राप्त हो। और 5 वर्ष, इन चारों में से 5 ईयर, इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आपको मैं बता दूं, अनुच्छेद 75 फर्स्ट आर्टिकल, यहां पर आर्टिकल की बात करेंगे, 75 फर्स्ट के तहत इसकी नियुक्ति करता है कौन? इसको अपॉइंट किया जाता है। याद रहे ये इलेक्ट नहीं होता, प्राइम मिनिस्टर का चुनाव नहीं होता, उसकी नियुक्ति होती है। और इस नियुक्ति करता है कौन? नियुक्ति करेगा राष्ट्रपति। राष्ट्रपति इनकी नियुक्ति करता है। तो राष्ट्रपति उस व्यक्ति को प्रधानमंत्री बनाता है जिसे लोकसभा में बहुमत का समर्थन प्राप्त होता है। तो भाई जब तक लोकसभा में बहुमत का समर्थन है तब तक मंत्रिपरिषद बनी रहेगी, मतलब जब तक उसे लोकसभा में बहुमत का समर्थन प्राप्त होता है तब तक वो प्रधानमंत्री रहेगा। समर्थन खत्म, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद का पूरा पद खत्म। ये बात बताई गई है अनुच्छेद 75(2 में। कहां? अनुच्छेद 75 सेकंड में बताई गई है कि ये तब तक रहेगा जब तक लोकसभा में बहुमत का समर्थन हो। बहुत से लोग 5 वर्ष सोच रहे होंगे, ये गलत उत्तर है। लोकसभा सदस्य का कार्यकाल 5 साल होता है, न कि प्रधानमंत्री का कार्यकाल। प्रधानमंत्री तब तक जब तक लोकसभा में बहुमत का समर्थन प्राप्त हो। अगला सवाल ये रहा, राष्ट्रपति का अध्यादेश कितनी अवधि के लिए लागू रहता है? तो राष्ट्रपति अनुच्छेद 123, याद रहे यहां आर्टिकल महत्वपूर्ण है, अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है। और अध्यादेश तब आता है जब संसद का सत्र न चल रहा हो, संसद सेशन में न हो, पार्लियामेंट सेशन में न हो। तो ये 123 के तहत आएगा अध्यादेश, और ये सेशन के बीच का जो गैप होता है उतने समय तक लागू रह सकता है। तो दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतर कितना होता है? 6 माह का अंतर होता है। तो अधिकतम ये 6 माह तक रह सकता है। तो राइट आंसर होगा 6 महीने। लेकिन जब सेशन स्टार्ट हो जाए तो यह 6 सप्ताह के अंदर पारित हो जाना चाहिए। अगर नहीं पारित हुआ तो अपने आप यह अध्यादेश डिसॉल्व हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, हट जाएगा। तो यहां के आंसर के विकल्प के हिसाब से 6 महीने, लेकिन इसमें 6 सप्ताह और जोड़ सकते हैं कि 6 सप्ताह जब तक वो पारित ना हो जाए तो 6 महीने 6 सप्ताह मैक्सिमम। क्लियर? इसमें 6 महीने मात्र। अगला क्वेश्चन ये रहा, जब भारत के उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति के स्थानापन्न के रूप में काम करना होता है तो उन्हें किसका वेतन प्राप्त होता है? When the vice president officiate as president of India, he draw the salary of। भाई राष्ट्रपति के रूप में काम कर रहा है मतलब वो कार्यवाहक राष्ट्रपति है। क्या है? कार्यवाहक है, और इस स्थिति में उसे राज्यसभा का अध्यक्ष के तौर पर वो काम ही करता है। वेतन ही उपराष्ट्रपति को उपराष्ट्रपति के पद का वेतन ही नहीं मिलता, बल्कि किसका वेतन मिलता है? उसे राज्यसभा के अध्यक्ष या सभापति का वेतन मिलता है। उपराष्ट्रपति इसी का वेतन पाता है उपराष्ट्रपति के रूप में। लेकिन यहां प्रश्न है, जब वो राष्ट्रपति बन जाता है, कार्यवाहक राष्ट्रपति, तो अनुच्छेद 65 की बात हो रही है। आर्टिकल 65 बताता है कि राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेगा। लेकिन इसी का अनुच्छेद 65 का तीसरा खंड बताता है, 65 थर्ड, कि जब वह कार्य करेगा राष्ट्रपति का तो उसे वो सारी सुविधाएं प्राप्त होंगी जो राष्ट्रपति को प्राप्त होती हैं। सारे अधिकार वही होंगे, सारे कर्तव्य वही होंगे और सारी जो है उन्मुक्तियां भी वही होंगी। तो मतलब राष्ट्रपति का वेतन प्राप्त करेगा राष्ट्रपति के रूप में। क्लियर? ओके, अगले सवाल पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद रिक्त हों तो निम्नलिखित में से कौन सा अधिकारी राष्ट्रपति के स्थानापन्न के रूप में काम करता है? ठीक, when the post of both the president and the vice president are vacant, who among the following officiate as president? Clear? इनमें से कौन सा व्यक्ति है जो काम करेगा? तो आपको एक बहुत अच्छी जानकारी मैं देता हूं, भारतीय संविधान में इसका कोई वर्णन नहीं है, कोई वर्णन किया ही नहीं गया था कि प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट दोनों एक साथ गायब हो जाएं। लेकिन अनुच्छेद 70 आपका बताता है, आर्टिकल 70 बताता है, आर्टिकल 70 कि अगर संसद चाहे तो उसे पावर है कि संसद के किसी भी विषय के कानून बना सकता है। किसी कोई भी मुद्दा आए उस पर कानून बना सकता है। किस मुद्दे पर? राष्ट्रपति के पद के विषय में, राष्ट्रपति के कार्यवाहक पद के विषय में अनुच्छेद 70 में यह बताया गया है कि अगर राष्ट्रपति के पद के विषय में, कार्यवाहक पद के विषय में कोई कानून बनाना है तो कौन बनाएगा? ये बनाएगा संसद। ये बताया गया है अनुच्छेद 70 में। और एकाएक जब वह स्थिति आई, वो स्थिति कब आई थी? जाकिर हुसैन साहब आपके राष्ट्रपति थे, इनकी मृत्यु हुई, बीबी गिरी साहब कार्यवाहक राष्ट्रपति बने, इन्होंने जो है रिजाइन किया और उसके बाद यह समस्या आई कि कौन बने राष्ट्रपति, तो इसी के समय 1969 में एक कानून पारित किया गया संसद के द्वारा। उस कानून का नाम है राष्ट्रपति उत्तराधिकार अधिनियम। क्या नाम है उसका? राष्ट्रपति उत्तराधिकार अधिनियम। और उसके तहत वेरीफाई किया गया कि उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायमूर्ति इसका पद धारण कर सकता है। और 69 में यह काम मात्र एक बार हुआ है। एक बार हुआ है कब? 1969 में। और सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हिदायतुल्लाह को कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करना पड़ा। क्लियर? अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यस, अगला क्वेश्चन है, जब राष्ट्रपति को संवैधानिक संशोधन बिल भेजा जाता है तब वे क्या कर सकते हैं, तब वे क्या करेंगे? ठीक, when the constitutional amendment bill goes the president ही क्या करेंगे? पहला विकल्प, अपनी सहमति को रोके रख सकते हैं। अपनी सहमति को मतलब सिग्नेचर नहीं करेंगे। पुनर्विचार के लिए उसे संसद को लौटा देंगे। ठीक, तीसरा है, कुछ समय के लिए जो 6 माह से अधिक नहीं हो सकता, ठीक, उसे कुछ समय के लिए जो 6 माह से अधिक नहीं हो सकता रोके रखेंगे। अपनी सहमति देने के लिए बाध्य हैं। तो जब संविधान आपका लागू हुआ 1950 में, तो इस विषय में संविधान में कोई प्रावधान नहीं था, लेकिन आने वाले समय में इस पे कानून बनाया गया और कानून बना आपका 24वें संविधान संशोधन में। 24वें संविधान संशोधन में यह कानून बनाया गया। कानून क्या बना कि अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल 368 के तहत आता है, अनुच्छेद 368 संविधान संशोधन प्रक्रिया, तो अनुच्छेद 368 में खंड 2 में यह प्रावधान किया गया। और कब? 24वां संविधान संशोधन पारित करके 1971 में संविधान संशोधन पारित हुआ था। कब? 1971 में, कि भाई सामान्य बिल पे वो सहमति रोके, चाहे जो करे, पुनर्विचार के लिए लौटाए, that's not matter. अगर वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल है, संविधान संशोधन बिल है, तो उस पर अपनी सहमति देने के लिए बाध्य है। क्लियर? ये रहा आपका अगला सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, छठा सवाल आपका, निम्नलिखित में से वे उपराष्ट्रपति कौन हैं जिन्होंने राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने के लिए अपने पद से त्याग पत्र दे दिया? भाई उपराष्ट्रपति के रूप में रहते हुए राष्ट्रपति चुनाव लड़ने के लिए त्यागपत्र देने का क्या मतलब है? जी नहीं, प्रश्न ही अधूरा है। आपको मैं पूरी घटना बताता हूं। 1967 के दौर 1900 69 में, 67 नहीं 69 में आपके राष्ट्रपति मिस्टर जाकिर हुसैन की मृत्यु हुई और उसी समय 1967 से एक मिनट देखिए, 1967 से 1969 के मध्य, 1967 से इनका कार्यकाल शुरू होता है मिस्टर वीवी गिरी का। किसका? वीवी वराह वेंकट गिरी नाम है इनका। इनका कार्यकाल शुरू हुआ था वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर। ये 67-69 से अपॉइंट हुए थे, 5 साल के लिए अपॉइंट होते, लेकिन समस्या ये थी कि 1969 में आपके राष्ट्रपति जाकिर हुसैन की मृत्यु हो जाती है और इन्हें कार्यवाहक राष्ट्रपति, ठीक, कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने चार्ज संभाला कब? 1969 में 3 मई को। तो 3 मई 1969 को यह कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करना शुरू किए। लेकिन अब राष्ट्रपति का पद 6 महीने के अंदर भरा जाना है तो चुनाव भी होना है, तो इन्होंने 20 जुलाई को, कब? 20 जुलाई को इन्होंने कार्यवाहक राष्ट्रपति पद से रिजाइन कर दिया, सिर्फ इसलिए क्योंकि राष्ट्रपति का इन्हें चुनाव लड़ना था। ये महोदय वीवी गिरी साहब भारत के पहले कार्यवाहक राष्ट्रपति थे। क्लियर? अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। वीवी गिरी साहब ने रिजाइन किया था। यस, अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति को स्वेच्छा निर्णय अधिकार मतलब स्वविवेकाधिकार, ठीक, ये किस स्वविवेकाधिकार के अंतर्गत क्या प्राप्त है, कौन कौन से स्वविवेकाधिकार उसे प्राप्त हैं? किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करना, प्रधानमंत्री की नियुक्ति करना, मुख्य चुनाव आयोग की नियुक्ति करना और वित्तीय आपातकाल की घोषणा करना। तो जहां तक मैं जानता हूं किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन 356 के तहत लगता है और यह राज्यपाल की सिफारिश पर लगता है और मंत्रिपरिषद के, क्योंकि जब भी राष्ट्रपति शासन की घोषणा होती है तो मंत्रिपरिषद की सिफारिश आवश्यक होती है, तो यहां भी मंत्रिपरिषद की सिफारिश आवश्यक है। चुनाव आयुक्त की नियुक्ति अनुच्छेद 324 के तहत अगर हो रही है तो वहां भी आज जरूरी है। और वित्तीय आपातकाल की घोषणा अनुच्छेद 360 के तहत यह सीधे सीधे बताया गया है कि यह मंत्रिमंडल के प्रस्ताव पर घोषित होगा और 2 महीने के अंदर संसद की भी अनुमति लेनी पड़ेगी। अब बचा एक काम, वो है प्रधानमंत्री की नियुक्ति। तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति करने के लिए उसे स्वविवेकाधिकार प्राप्त है, लेकिन कब? जब किसी भी पार्टी को स्पष्ट बहुमत न मिला हो। अगर क्लियर मेजोरिटी है तो पार्टी के उस नेता को प्रधानमंत्री बनाना ही पड़ेगा। तो सरकार बनाने के लिए, प्रधानमंत्री की नियुक्ति के लिए, सरकार को बर्खास्त करने के लिए और लोकसभा का विघटन करने के लिए ये 3 स्वविवेकाधिकार उसके पास हैं, लेकिन तीनों के तीनों कंडीशनल हैं, नॉन कंडीशनल नहीं कि सरकार पूरी मेजोरिटी में हो, लोकसभा पूरी तरह बहुमत में हो और उसे राष्ट्रपति जो है बर्खास्त कर दे, बिल्कुल नहीं। मेजोरिटी में पीएम बनाना पड़ेगा, और बर्खास्त भी नहीं कर सकते। तो यहां कंडीशनल स्वविवेकाधिकार है। क्लियर? अगले सवाल पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका आठवां सवाल होगा। निम्नलिखित में से किस गैर संसद सदस्य को संसद को संबोधित करने का अधिकार है? तो यह अधिकार दो लोगों को प्राप्त है, मैं दोनों का नाम बता देता हूं। ठीक, एक तो अनुच्छेद 76 के तहत आपका एजी नियुक्त होता है, अटॉर्नी जनरल, और इसी एजी को अनुच्छेद 88 के तहत संसद में बोलने का अधिकार है। ठीक, और दूसरा आपका है आपका वाइस प्रेसिडेंट। वाइस प्रेसिडेंट को भी, जो संसद का सदस्य नहीं होता, ना लोकसभा का सदस्य होता है ना राज्यसभा का सदस्य होता है, लेकिन वो राज्यसभा की अध्यक्षता करता है अनुच्छेद 64 के अनुसार। तो यहां पर दो लोग हैं, लेकिन इस विकल्प में उपराष्ट्रपति कहीं नहीं है। तो attorney general of India, Bharat का महान्यायवादी, अनुच्छेद 88 के अनुसार संसद के बैठकों में भाग ले सकता है, भाषण दे सकता है, बोल सकता है, लेकिन मतदान नहीं कर सकता। जबकि उपराष्ट्रपति वाइस प्रेसिडेंट इस मामले में अलग है, वह निर्णायक मत भी देता है, डिसीजन वोट भी करता है। क्लियर? तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं जो आपका नौवां सवाल होगा। ये रहा आपका नौवां सवाल। निम्नलिखित में से कौन यह तय करता है कि कोई विशेष विधेयक धन विधेयक है या नहीं? तो आपके संविधान के अनुच्छेद आर्टिकल 110 में धन विधेयक के बारे में बताया गया है कि धन विधेयक क्या होगा। तो ऐसे सारे विधेयक जिनसे राजस्व एकत्र हो, धन मिल रहा हो, तो वो विधेयक जो धन एकत्र कर रहे हो, धन एकत्र कैसे होगा? जब पैसा आएगा तो धन एकत्र हो जाएगा। धन एकत्र मतलब टैक्सेशन। क्लियर? तो ऐसे सारे विधेयक जो धन एकत्र करने के विषय में हो, कर्जा लेना, कुछ भी करना जिससे सरकार को पैसा मिले, वो सारे विधेयक क्या कहलाएंगे? धन विधेयक। और कौन सा विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, इसे अनुच्छेद 110 के खंड 3 पार्ट 3 के तहत, 110(3) के तहत कौन घोषित करेगा? लोकसभा अध्यक्ष। तो आर्टिकल भी महत्वपूर्ण है, याद कर लीजिएगा। क्लियर? अगले और आखिरी सवाल पे चलते हैं, वो ये रहा आपके लिए। आखिरी सवाल ये है आपका, भारत के किस राज्य ने सबसे ज्यादा उप प्रधानमंत्री दिए हैं? तो अगर व्यक्ति के तौर पर देखें तो अब तक कुल 6 लोग, कितने? 6 लोग 7 बार, ठीक, 6 लोग 7 बार जो है वाइस प्राइम मिनिस्टर हुए, मतलब उप प्रधानमंत्री हुए। ठीक, इन सारे राज्यों में 4 अलग अलग राज्यों से हैं, लेकिन एक राज्य ऐसा है जिसने अपने यहां से 3 उप प्रधानमंत्री दिए। पहला है, उस राज्य का नाम आप लोग गेस करिएगा, नाम मैं बता देता हूं। पहले थे पटेल साहब जो 1947 में ही बन गए थे वाइस प्रेसिडेंट। दूसरे आपके हैं देसाई साहब, ठीक, मोरारजी देसाई साहब। देसाई साहब 1967 में बने। तीसरे व्यक्ति हैं आपके आडवाणी साहब जो इसी राज्य से हैं, ठीक, आडवाणी साहब। आडवाणी साहब कब बने थे? ये सन 2002 में बने थे। कब? 2002। तो ये 3 उप प्रधानमंत्री एक ही राज्य से हैं जिसका नाम है गुजरात, ठीक। अब बचे 3 व्यक्ति 4 कार्यकाल। तो एक व्यक्ति यूपी से बना है, चौथा व्यक्ति से आप कह सकते हैं चौधरी चरण सिंह। कौन? चौधरी चरण सिंह जी बने यूपी से, ये यूपी से हैं और इनका जो कार्यकाल रहा है 1979, 1979, 1979 में बने। 4 हो गए। पांचवें व्यक्ति के नाम पर जगजीवन राम साहब रहे। कौन? पांचवें व्यक्ति रहे जगजीवन राम। जगजीवन राम साहब रहे। और जगजीवन राम थे कहां के? बिहार के थे। और ये भी इसी समय बने 1979। ये बिहार के थे और बिहार के थे तो 79 में ही ये भी बने। अब दो बार जो है चौधरी देवीलाल साहब बने और दोनों कार्यकाल रहा 1989 और 1990। तो देवीलाल साहब, चौधरी देवीलाल, ये छठे व्यक्ति हैं, ये हैं देवीलाल जी, देवीलाल, ठीक, चौधरी देवीलाल इनका पूरा नाम है। ये दो बार बने, एक बार 1989 में बने थे और 90 में। तो टोटल 7 बार उप प्रधानमंत्री भारत में बनाए गए हैं और ये 7 बार कुल 6 लोग बने हैं, इनमें से 3 अकेले गुजरात से बने हैं। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? गुजरात आपका सही उत्तर होगा। Okay friends.